बीते तीन अक्टूबर को एक प्रेमी अपनी प्रेमिका से मिलने के लिए उसके ससुराल जाता है। जैसा कि आप मेरे चैनल पे पिछले जो है तीन अक्टूबर की घटना है रात की, चार अक्टूबर को जो है आपने ये न्यूज़ देखा होगा। ये मामला यूपी के बलिया ज़िले के उभांव थाने का एक गांव का है। प्रेमी मेरे साथ हैं, आप देख सकते हैं ये प्रेमी है और ये इनकी प्रेमिका है। और ये पहले से जो है love marriage अपने आप में कर चुके हैं, शादी कर चुके थे किसी मंदिर में, मैं बात करता हूँ उस पर। और इस समय जो है ये इनकी प्रेमिका है। ये प्रेमिका अपने पति और अपने मायके को छोड़ के, अपने ससुराल और मायके को छोड़ के अपने प्यार के साथ आज उस घर में अपना घर बसा ली है। तो आज इनसे बात करते हैं कि आखिर अड़चने अड़चने जो आ रही थी इनके प्यार में, इनके घर वाले मानने के लिए तैयार नहीं थे, इनका पति रखने के लिए नहीं तैयार था, तो आखिर अब किस तरीके से लोग लोग मान गए हैं और क्या कुछ मामला था। मेरे हाथ में ये ये सुलहनामा है। ये अठारह तारीख को यहाँ स्थान डी बाबा के मंदिर पर जो है ये लड़की पक्ष और लड़का पक्ष का जो है समझौता हुआ है और सुलहनामा जो है मेरे हाथ में आप है, ये थोड़ा सा दिखा दीजिए, ये आप देख सकते हैं, ये सुलहनामा है। ये इनका इस सुलहनामा के अनुसार ये जो है अपने प्रेमी के साथ अपने प्रेमी के घर आ चुकी हैं। तो मैं इनसे बात करता हूँ वो क्या कुछ मामला था, ये अब क्या हुआ है, अब कैसे यहाँ आ गई हो?
पंच द्वारा आइल बानी।
अच्छा, अब वहाँ जैसे तुम्हारी जहाँ पहली शादी थी, ससुराल थी, तो वहाँ बात हो रही थी, दूसरे दिन फिर गई थी वहाँ पे, तो वहाँ क्या कह के घर वाले लोग भेजे थे?
मतलब डेरवा के समझा के भेजलन जे कि ओइजे तोके रहे के बा मतलब ओइजा नइखे जाए के dipak के संगे।
हम्म हम्म चार तारीख को एक घटना हुई थी, तीन की रात की है, चार को जो है ये मामला था दिन में, और पाँच को जो है वहाँ पंचायत बुलाई गई थी।
हाँ।
तो पंचायत में तुमको कौन अकेले भेज दिया था और तुम्हारे पापा वापा थे लेके गए थे, और वो क्यों नहीं गए, क्या वजह हो सकती है?
वहाँ लोग के डर रहे मार झगड़ा के कि मार दिहन जा एही खातिर ना गइलन जा छोड़ देलन जा अकेले।
हम्म हम्म तो वहाँ के लोग क्या कह रहे थे?
वहाँ लोग बुलावत रहलन जा पंचायत करे खातिर।
जैसे उस दिन तुम घर चली गई थी कि हम इसी घर में रहेंगे, उस दिन तुम कह रही थी कि हमको अब इन्हीं के घर आना है, प्रेमी के साथ नहीं जाना है, तो फिर क्या हुआ है आगे उसके? जब घर उन लोगों के गई कि घर में हम जाएंगे रहेंगे, तो क्या वो लोग कहे?
वो लोग जाई ना देन जा कहन जा कि नइखे रहे के।
हम्म तो उसके बाद फिर क्या हुआ,
हाँ। पहुँचा देलन जा घरे एइजा रसड़ा।
कौन पहुंचाया वहाँ से?
पाँच छः जना रहलन जा सब हितई में के औरी दीदी रहली औरी बाबूजी।
हम्म अच्छा, इस दौरान इतना ये सब मामला हो गया, जो पहला पति था तुम्हारा, तो पति से अब तक कभी कोई बात हुई कि नहीं तुमसे? घटना के बाद कोई बात हुई कि नहीं?
ना।
कभी बात नहीं हुई? पति रखने के लिए तैयार था?
हाँ।
अच्छा, उस दिन पंचायत थी, अगर जो आ, तुम्हारे पापा वहाँ आ जाते, चाहे जो भी रिश्तेदार थे आ जाते, अगर जो वो रखने के लिए कहता तो फिर रह गई होती उस दिन?
क्या हुआ होता उस दिन बताओ? दबाव में रही होती कि अपने मर्जी से?
दवा हम
दबाव में। उसके बाद क्या हो सकता था? लड़के के घर वाले तो डर रहे थे कि अभी दबाव में रह जाए, बाद में कभी कुछ ऐसा होगा तो हम लोग फंस जाएंगे। ये मामला सही था, ये बात सही थी उन लोग कहने की? क्या हो सकता था उसके बाद अगर जो दबाव में रखती वहाँ, वो लोग रखते वहाँ तो?
कुछ भी नहीं उन लोग के ऐसे ही बस डर रहे।
डर रहे तो वहाँ रहती कि नहीं अगर जो रह जाती उसके बाद?
काहे ना रहे।
रही होती। फिर घटना के बाद इनसे बात हुई थी कि नहीं तुम्हारे प्रेमी से कभी?
ना तब से बात ना भइल।
तो बात करने की कोशिश की इन लोगों से?
हाँ मोबाइले हमारे पास ना रहे।
अच्छा हमको ये बताओ, जब तुमको तुम्हारी मम्मी वहाँ से ले गई थी तहसील से घर पे, तो तुम्हारे साथ क्या किए थे लोग घर जाके? वहाँ तो बोल रहे थे कि नहीं हम शादी लड़के से पहले से किए हैं मंदिर में अपने प्रेमी से, तो हम उसी के घर जाएंगे। तो घर गई तो तुम्हारे साथ वो लोग क्या किए, क्या दिक्कत हुई तुमको कि फिर वहाँ जाने के लिए राजी हो गई?
कहाँ?
अपना जहाँ पहला ससुराल था वहाँ जाने के लिए कैसे राजी हो गई?
वो लोग मारत रहलन जा सब गाली दन जा मारन जा यही से डर के मारे बोलनी।
हम्म। क्या कह रहे थे वो लोग?
कि ना ओइजा जइबी तो मुआ के फेंक देहल जी कह देहल ये सब बोलन जा।
हम्म। अच्छा। तो अभी क्या हो गया? अभी खुशी से यहाँ आ गई हो, ये सुलहनामा मेरे हाथ में है, तो अब कोई तुमको दिक्कत यहाँ पे?
ना कुछ भी दिक्कत नहीं।
अब यहाँ खुशी से रह रही हो।
हाँ।
अच्छा, अब तुमको अपने मायके या ससुराल, जो पहला ससुराल था, वहाँ से कोई समस्या या कोई दिक्कत अभी समय कुछ भी कोई बात हो तो बताओ।
ना कुछ नहीं।
अच्छा, तुम्हारा आधार उधार तो ये जो है कोर्ट मैरिज कराने के लिए आधार उधार जरूरी होता है, कई डॉक्यूमेंट। तो तुम्हारा अभी वहाँ क्या क्या पड़ा है उनके घर, अपने पहले पति के घर?
बस सामाने न बा और बस आधार।
क्या क्या सामान है बताओ, डॉक्यूमेंट भी है बताओ,
ये सब ना बा।
क्या क्या है बताओ।
बर्तन सब अलमारी बक्से।
नहीं डॉक्यूमेंट में पूछ रहा हूँ, वह कितने तक पढ़ी हो?
दस।
तो मार्कशीट जो है दस का या आधार कार्ड चाहे जो भी तुम्हारे कागजात है कहाँ है वो सब?
बस हो जा आधारे कार्ड बा।
आधार कार्ड तो अभी अभी तो ज़रूरत पड़ेगी ना शादी कोर्ट मैरिज के लिए, तो मांगी हो वहाँ से, कोई मांगा है कि नहीं?
हाँ। हाँ बाबूजी मंगले बानी लेकिन वो लोग देते नहीं खन जा।
हम्म। हम्म। अच्छा, उस दिन कुछ लड़के बता रहे थे कि ये जो है तुम्हारा प्रेमी तीन चार दिन से वहाँ गया था, ये बात कहाँ तक सही है?
ना मतलब तीन बार गइल बान लेकिन एक लगातार ना सात आठ दिन पर जात रहलन।
सात आठ दिन पे जा रहे थे। तो कई दिन जाते थे तो रहते थे ये?
बस एक ही।
एक रात। ये तुमको डर नहीं लगता था वहाँ ही जाते कि कोई पकड़ लेगा, लास्ट में ये घटना हो ही गई। अच्छा, तो जैसे घटना होने से पहले ये तुमको नहीं लगा कि हो जाए तो फिर हमारे ऊपर क्या गुजरेगी?
ऐसा कुछ डर लगता था कि नहीं?
लागत रहे डर।
हम्म। अच्छा पहले शादी कर ली तो अपने माँ पिता से जो है नहीं बताई माँ से और पिता से कि नहीं हम करते हैं चाहिए अपने घर नहीं बताए थे कभी?
ना इ ना बतैलन बोलनी कि बता दा अपन घरे त ना बतैलन।
हाँ। वहाँ शादी कैसे हुई थी बताओ? ज़बरदस्ती ये लोग किए थे क्या माँ माँ और पिता तुम्हारे?
हाँ जबरदस्ती भइले।
मना की थी शादी करने के लिए?
हम कहनी कि हम शादी ना करब ओइजा।
हाँ।
कहलन जे कि काहे ना करबी।
हाँ। तो अब तो इसी घर में रहना है, अब कहीं नहीं ना जाना है, अब इरादा कोई बदलेगा नहीं ना?
ना।
अब तो खुश हो ना?
हाँ।
ठीक है, इससे मैं बात करता हूँ। ये क्या हुआ था उस दिन थोड़ा बताओ।
उस दिन सुबह में पकड़ा गया था।
पकड़े गए थे। थोड़ा सा एक दिन ये, ये थोड़ा सा दिखा दीजिए पैर इनका अभी भी जो है इनके पैर में जो है गर्म पट्टी बंधी हुई है और ये ज़्यादा अभी परेशान है चूँकि पैर में फ्रैक्चर है और ये पैर में कौन मारा अभी मैं बात कर रहा हूँ पैर में कौन मारा था तुमको?
उनका चाचा मारे थे या उनका पापा मारे थे या दो मिस्त्री मारे थे हमको।
हाँ। किस चीज़ से मारे थे तुम?
डंडा से।
डंडा से मारे थे।
जी।
उस समय ये बचाने के लिए आती थी।
हाँ बचाई ना हमको।
हाँ।
ऊपर ले जाके मारे।
हाँ।
नीचे तो नहीं मार पाते थे लेकिन ऊपर ले जाके मारे हमको वो लोग।
हम्म। तो कैसे पकड़ लिए? कहाँ थे उस समय तुम?
उस समय बेरी था मैं।
घर में थे?
जी।
कौन सबसे पहले कौन देखा तुम?
उनकी माँ पकड़ी थी।
तो क्या कही जब पकड़ी तो उसके बाद क्या कही वो?
उसके बाद जाके वो बाहर शोर कर दी थी।
हाँ।
तो आए मारने लगे हमको।
हाँ। ये Amrita बता रही है कि तुम तीन बार जा चुके थे वहाँ उसके पहले आठ दिन या दस दिन पे तो इसकी बात सही है?
जी हाँ सही है।
अच्छा डर और नहीं लगता था किसी के घर में अंदर जा रहे हो तो?
जी नहीं हमको डर नहीं लगता।
क्यों डर नहीं लगता था?
ऐसा ही नहीं लगता था।
प्यार करते थे इसीलिए डर नहीं लगता था?
नहीं लगता था।
हाँ? कि प्यार में शक्ति है कि प्यार में ये लड़का जो है घर के अंदर चला जाता था और अपनी प्रेमिका के लिए और डरता नहीं था। लास्ट में पकड़ा गया तो उसका नतीजा निकला कि आज ये लड़की इनके घर है। प्यार तो अब मिल गया तुमको,
जी मिल गया हमको।
तो अब क्या करोगे आगे?
अब खुशी से रहेंगे बस।
तो अभी कमाना वमाना होगा?
हाँ कमाएँगे ना जी।
पहला पति तो इसका विदेश रहता था, कमाता वमाता था, ठीक ठाक था, सब घर द्वार बढ़िया था, अकेले था। तो उस उसके उस तरीके से रख पाओगे जो ये कहो, कहो कहेगी, जो इसकी मांग होगी, डिमांड पूरा कर पाओगे?
करेंगे ना करेंगे ना।
हाँ? करोगे?
जी।
हाँ तो अब आगे जो है किस तरीके से और कोई दिक्कत उक्कत होगी तो इसका जिम्मेदार कौन होगा?
हम ही होंगे ना।
प्यार वार में कुछ दिन के बाद लोग जो love marriage होता है सक्सेस नहीं होता है और पंचानवे परसेंट love marriage फेल हो जाता है, देखा जाए तो एक आंकड़ा है।
जी। जी।
तो ये love marriage क्या होगा आगे चल के,
सही रहेगा हमेशा ही।
क्या गारंटी है कि सही रहेगा?
हम गारंटी देते हैं ना।
बताओ Amrita, क्या गारंटी है कि ये love marriage है तो आगे सक्सेस रहेगा?
हाँ।
गारंटी तुम्हारे तरफ से है, विश्वास है इनके ऊपर?
हाँ विश्वास।
अगर जो कोई दिक्कत होगी तो फिर कौन जिम्मेदार होगा इसका?
दुख सुख में सब में।
तो कौन जिम्मेदार होगा?
ये हुई ना और
यही होंगे। तब उनके इनके ऊपर क्या होगा? कोई बात होगी तो हम लोग फिर आएंगे। बताओ,
कोई बात नहीं।
फिर बुलाओगी ना कोई बात होगा तो हम लोगों को।
हाँ।
लास्ट में क्या क्या कहोगी अपने पहले पति जो थे तुम्हारे, उनको कुछ कहना चाहोगी? हो सकता है हमारा वीडियो देखे तो उनको कुछ कहना चाहोगी कि अब मैंने शादी कर लिया, चाहे जो भी है, क्या कहोगी उनको बताओ?
अब उनसे मतलब ना रही।
मतलब नहीं रखते हैं तो कुछ कह दो उनको, देख रहे होंगे तो कहो कुछ।
ना कुछ नहीं।
कुछ नहीं कहोगी, अब बस अपने प्यार से ही बोलोगी।
हम्म।
अच्छा ये बताओ, कल के डेट में तुम्हारे मम्मी पापा कोई दिक्कत होगी चाहे कोई बात होगी तो उसका जिम्मेदार कौन होता है? कौन जिम्मेदारी लेगा बताओ?
ये लिए ना।
अच्छा, कोई भी बात होती है तो तुम्हारा बस प्रेमी जिम्मेदारी होगा, हैं? अच्छा अब एक चीज़ बताओ, अब तो मान लो कि मारपीट हो गया, तुम घर भी मारपीट खाई, तो अब अब क्या महसूस कर रही हो? तो दर्द वर्द अब इसके घर आ गई तो दर्द वर्द कम हो गया होगा, भूल गया है दर्द वर्द सब मार वार वाला है? मार तो याद रहेगा ना।
हाँ।
इस प्रेमी के इस प्रेमी के लिए मार खा के अगर जो होती है, कोई समस्या होती है तो कौन याद आएगा उस समय बताओ? अगर चल के ये प्रेमी तुम्हारा एक साल दो साल चार साल बाद तुमको तुमको कोई तकलीफ दे तो कौन उसका जिम्मेदार होगा बताओ? कौन जिम्मेदार होगा बताओ? नहीं बता पा रही है। ये जो है अब अपने प्रेमी के घर आ चुकी है और खुश है और इनका परिवार भी सारा खुश है। एक मिनट इनके मैं पिताजी से बात करूंगा, वहीं बैठे रहिए। ये अ, पिताजी क्या कहेंगे, अब तो म, आपकी बहू आ गई है, मिठाई उठाई खिलाएंगे?
ज़रूर खिलाएँगे।
तो कैसे खिलाएंगे मिठाई बताइए?
अभी खिला देंगे माँ।
अभी मिठाई खिलाएंगे। खुश हैं अब तो आपकी बहू आ गई।
हाँ बहुत खुश हैं।
बड़ा बड़ा तो चक्कर काटना पड़ा यहाँ से वहाँ तक, थाने तक, तहसील तक, तो अब तो मिल गई है।
हाँ। हाँ। हाँ हम खुश हैं।
क्या कहेंगे अपने बहू को, अपने लड़के को?
आराम से रहेंगे।
हम्म, विश्वास है ना कि रहेंगे?
हाँ। हाँ हमारा विश्वास है कि रहेंगे ये लोग।
कितने लड़के हैं आपके?
चार।
चार लड़के हैं।
हाँ।
तो अब ठीक उक हो जाएगा पैर और तो कमाने माने जाएगा?
हाँ हाँ कंपनी जाएँगे कंपनी कंपनी में।
हैं, कंपनी कमाने जाएंगे।
जी।
तो क्या कहेंगे उसके पहले पति को, कुछ कहना चाहेंगे? अब तो उसकी उम, उस समय उसकी पत्नी थी, उसको आप जो है लेके अपने घर चले आए, तो उसको कुछ कहना?
अब हम यही कहेंगे कि वो भी अपना शादी उदी कर लें।
वो भी अपना शादी कर ले।
हाँ।
यही हम कहेंगे।
यही कहेंगे।
जी।
अब इसके बाद कोई बात होता ही ना होगी अब।
नहीं नहीं कोई बात हम हम जब तक जिएँगे तब तक तो ये बढ़िया से ही रहेंगे।
बढ़िया बढ़िया से रखिएगा ना इसको। हाँ तकलीफ़ मत दीजिएगा, दूसरा छोड़ के आइए, तकलीफ़ कोई ना हो।
हाँ। ना ना हमारे यहाँ कोई तकलीफ़।
ये एक बार मैं और दिखा देता हूँ कि ये जो है इनका अपना प्रेमी जोड़ा है और ये लोग आपस में खुश है। पिताजी भी कह रहे हैं कि हम जब तक रहेंगे कोई तकलीफ़ नहीं देंगे और ठीक ठाक हो जाएगा। एक बार और पैर दिखा दीजिए, ये पैर गड़बड़ है, फ्रैक्चर है और पैर सही हो जाएगा तो ये कंपनी वम्पनी कमाया जाएगा और कोशिश करेगा कि जो है अब इसकी जो है प्रेमिका है अब पत्नी हो चुकी है और इस घर की बहू हो चुकी है तो उसको अच्छे से रखेगा। बाकी आपकी क्या राय, आप कमेंट में अपनी प्रतिक्रिया ज़रूर दर्ज करिएगा। अभी तक वीडियो में बने रहने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।